आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं देश का लोकप्रिय चैनल प्राइम टीवी। तो बीते दिनों अतीक के बेटे असद का एनकाउंटर हुआ, उसके साथ शूटर गुलाम को भी ढेर कर दिया गया। और साथ ही आपको ये बताते चले कि उमेश पाल हत्याकांड की जो तस्वीरें आई थी उसमें ये दोनों ही लोग फायरिंग करते हुए, यानी कि उमेश पाल के ऊपर गोलियां बरसाते हुए नजर आ रहे थे। तो ये हम आपको पहली तस्वीर उमेश पाल हत्याकांड की दिखा रहे हैं, जिसमें गुलाम शूटर जो है वो टोपी लगाए हुए गोली चलाते हुए दिखाई दे रहा है। तो वही इन्हीं तस्वीरों में अतीक का बेटा असद भी इन काले कपड़ों में जिसको आप देख रहे हैं, ये असद है और ये फायरिंग करता हुआ नजर आ रहा है। ये अतीक के तीसरे नंबर का बेटा है जिसे पुलिस ने एनकाउंटर में ढेर किया है। जहां बीते दिनों एक तरफ अतीक और अतीक के भाई अशरफ की कोर्ट में पेशी हो रही थी, तो वहीं दूसरी तरफ झांसी से 30 किलोमीटर यानी कि बड़ा गांव में एनकाउंटर में अतीक का बेटा असद और गुलाम शूटर को ढेर कर दिया गया। तो एक बार फिर इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए प्रयागराज से हमारे सहयोगी पवन पटेल सीधा हमारे साथ जुड़े हैं। पवन, अतीक के बेटे को असद के आज शव को प्रयागराज लाया जाएगा, लेकिन सुपुर्द खाक उसे कल सुबह किया जाएगा। सुपुर्द खाक कल करने की वजह क्या बताई जा रही है? क्योंकि अभी तक तो यही हो रहा था कि अतीक के बेटे यानी कि असद का जो सुपुर्द खाक की जो, जो सभी अंतिम संस्कार की रस्में हैं वो आज होनी है, लेकिन अचानक से खबर आती है कि ये सारी रस्में कल की जाएंगी और सुपुर्द खाक कल किया जाएगा।
जी बिल्कुल मुस्कान, बीते कल जब अतीक और अशरफ को पुलिस द्वारा कोर्ट में पेश किया गया और जब अतीक और अशरफ को कोर्ट में ले जाया गया तो उसी दौरान ये खबर आई कि झांसी से करीब 20 किलोमीटर आगे पुलिस द्वारा उमेश पाल हत्याकांड में शामिल अतीक अहमद के बेटे असद तथा शूटर गुलाम को इनकाउंटर में ढेर कर दिया गया है और उसी दौरान अतीक अहमद के चेहरे पर वो खौफ साफ तौर पर देखा गया। हालांकि जो सवाल है कि आज जब यहां पर अतीक अहमद के बेटे असद के शव को लाया जाएगा तो सुपुर्दे खाक कल किया जाएगा, लेकिन अभी इसकी आधिकारिक रूप से पुष्टि नहीं हो पाई है, क्योंकि जिस तरीके से अतीक अहमद के पुश्तैनी मकान पर हजारों लोगों की जो भीड़ है उसको देखकर यह नहीं कहा जा सकता है कि जो सुपुर्दे खाक की जो भी प्रक्रिया है या जो भी रस्में है वो कल निभाई जाएंगी। लेकिन कहा यह भी जा रहा है कि जब असद का शव प्रयागराज आएगा तो उसको पूरे रस्मों रिवाज के साथ सुपुर्दे खाक किया जाएगा और उसको दफनाया जाएगा, क्योंकि कहा यह भी जाता है कि मुस्लिम समुदाय में उसके जो है आत्मा की शांति तभी मिलती है जब मौत के बाद उसको सुपुर्दे खाक किया जाए। हालांकि जब जिस तरीके से यहाँ पर जो पुलिस की लगातार चहलकदमी है, पुलिस के आला अधिकारी लगातार उस स्थान को पर भ्रमण कर रहे हैं, पुलिस की तमाम टीमें लगाई गई हैं, आरएएफ के जवान लगाए गए हैं, वज्र वाहन के साथ पुलिस की टीमें लगातार गश्त कर रही हैं।
जी।
जिस स्थान पर असद के लिए कब्र खोदी गई है, तो ऐसे में ये कयास लगाए जा रहे हैं कि सुरक्षा के दृष्टिगत हो सकता है थोड़ा सा समय में बदलाव हो, लेकिन अभी तक ये स्पष्ट नहीं हो पाया है कि असद के शव को सुपुर्दे खाक आज किया जाएगा कि कल किया जाएगा। तो ऐसे में लगातार तस्वीरें जो है वो अलग-अलग तरीके से और अलग-अलग चर्चाओं का विषय बनी हुई है, क्योंकि अभी असद का शव जो है,
बिल्कुल पवन, जो अतीक के बेटे असद का शव है उसे झांसी से प्रयागराज लाया जा रहा है, लेकिन अगर अभी तक इस मामले पर किसी ने आधिकारिक पुष्टि नहीं की है, किसी अधिकारी का बयान नहीं निकल के सामने आ रहा है, लेकिन कब तक की उम्मीद जताई जा रही है कि प्रयागराज शव पहुंच जाएगा?
देखिए, जब सुबह सुबह इन सब बातों की जब चर्चाएं आम हुई तो उस समय आला अधिकारियों से फोन के माध्यम से जानकारी ली गई। हालांकि जानकारी इस पूरे मामले को लेकर मैं पहले भी बता चुका हूं कि इस पूरे घटना को लेकर जिले का कोई भी अधिकारी कुछ भी बोलने और बताने से कतराता है, क्योंकि उनका साफ तौर पे कहना था कि इनका ये ऑपरेशन कहीं ना कहीं प्रभावित हो रहा है।
बिल्कुल।
लेकिन जब इतने बड़े इतने बड़े हत्याकांड के मुख्य आरोपी को असद और गुलाम शूटर को इनकाउंटर में ढेर कर दिया गया है, तो इस पे आला अधिकारियों को अपनी प्रतिक्रिया देनी चाहिए थी, क्योंकि इसमें तमाम तरह के लोगों के जहन में सवाल आते हैं, तमाम तरह की चर्चाएं होती है।
बिल्कुल।
लेकिन अभी ये स्पष्ट नहीं हो पाया है कि असद का शव कब तक यहाँ प्रयागराज लाया जाएगा। लेकिन कहा जा रहा है कि शाम को करीब छह बजे तक असद का शव झांसी से प्रयागराज लाया जाएगा। हालांकि अभी ये कहा जा रहा है कि तमाम ऐसी जो कार्रवाइयां हैं पुलिस द्वारा कागजी कार्रवाइयां वो की जा रही हैं, जिसकी वजह से समय को थोड़ा सा बदला गया है।
जी।
और एक ये भी देखा जा रहा है कि जिस तरीके से हजारों लोगों की यहाँ पर भीड़ है तो सुरक्षा के दृष्टिगत हो सकता है पुलिस एहतियातन असद के शव को कल सुपुर्दे खाक करे। लेकिन इस पूरे घटना को अगर हम सिलसिलेवार भी चर्चा करना जरूरी है, क्योंकि इस पूरे घटना को लेकर जब आज असद का शव प्रयागराज आएगा तो जो सबसे बड़ा सवाल है कि आखिर असद के शव को सुपुर्दे खाक करेगा कौन और उसके शव को यहाँ पर उठाएगा कौन, क्योंकि इतने बड़े साम्राज्य का असद उत्तराधिकारी बनने वाला था और अतीक का यह तीसरे नंबर का बेटा था जिसको अतीक शेर कहकर पुकारता था।
बिल्कुल।
तो कल यह भी कहा गया जब इसका इनकाउंटर हुआ कि अतीक का शेर इनकाउंटर में ढेर। और इसमें एक सबसे बड़ी बात यह भी जोड़ी जाएगी कि जब बीते 24 फरवरी को उमेश पाल को दिन दहाड़े गोली और बम मारकर मौत के घाट उतारा गया था, तो उसके ठीक दूसरे दिन मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सदन में इन शब्दों को कहा था कि इस घटना में शामिल सभी आरोपियों को मिट्टी में मिला देंगे।
बिल्कुल।
तो अब जो तस्वीरें हैं वो कहीं ना कहीं ये दिख रही हैं कि मुख्यमंत्री द्वारा सदन में कहे गए ये शब्द अपराधियों को मिट्टी में क्यों मिलाया जा रहा है, किस तरीके से मिलाया जा रहा है।
बिल्कुल पवन, अभी आपने जिक्र किया कि झांसी से शव हो सकता है शाम छह बजे, और आपने लगातार अतीक के घर के बाहर की तस्वीरें भी हमारे दर्शकों तक पहुंचाई।
और बिल्कुल ये तस्वीरें जी
तो क्या अतीक के जो बेटे यानी कि अशव, असद का जो शव है वो पुश्तैनी मकान पे ही ले जाया जाएगा या फिर कहीं और भी ले जाया जा सकता है?
चूंकि अतीक के पुश्तैनी मकान से और जिस जगह से कब्र खोदी गई है उस स्थान की दूरी करीब पांच से छह किलोमीटर के आसपास की है और इतना लंबा रास्ता पुलिस नहीं तय करेगी और नहीं तय करने देगी, क्योंकि एहतियातन सुरक्षा भी जरूरी है और इतने बड़े हाई प्रोफाइल मामले का मुख्य आरोपी बनाया गया था असद, तो ऐसे में पुलिस तमाम सुरक्षा के वो उपाय देखेगी और उन रास्तों को जरूर चिन्हित करेगी कि जहां पर किसी तरह का कोई विवाद ना हो, कोई जो है इस तरह की स्थिति ना हो कि पुलिस को वहां बल प्रयोग करना पड़े और वहां पर पुलिस की टीमें लगाई जाए। तो निश्चित रूप से पुलिस एहतियातन इस चीज को जरूर ध्यान में रखेगी। हालांकि कहा जा रहा है कि जो असद का शव है उसको सीधे वहीं लाया जाएगा जहां पर उसको सुपुर्द खाक किया जाएगा, उसका अंतिम संस्कार किया जाएगा। तो ऐसे में ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से यहाँ पर हजारों लोगों की भीड़ है, उस भीड़ से बचाकर पुलिस द्वारा असद के शव को उसी कब्रिस्तान में लाया जाएगा जहां पर शव खोदा गया है और वहीं पर असद के शव को दफनाया जाएगा।
जी
तो निश्चित रूप से ये तस्वीर महत्वपूर्ण होगी।
ठीक है।
हालांकि मैं इस चीज और आपको इसमें बताता चलूं, क्योंकि इस पूरे हत्याकांड को लेकर और असद के इस इनकाउंटर को लेकर जो अभी तक जो सबसे बड़ी बात आई है, हालांकि अभी हमने मुस्लिम समुदाय के कई लोगों से बातचीत करने की कोशिश की, उन्होंने कैमरे पर तो कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया, लेकिन यह भी कहा जाता है कि जब किसी के घर का बेटा जो उसकी मौत होती है तो उसकी माँ उस जब तक जनाजे में शामिल नहीं होती है तो उसके शव को या उसकी आत्मा को संतुष्टि नहीं मिलती है। अब किस तरीके से इस पूरे घटनाक्रम को लेकर या जब असद का शव आएगा तो ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होगा कि आखिर असद का कौन पारिवारिक जन या असद के परिवार के कौन ऐसे लोग हैं जो इस जनाजे में शामिल होंगे, क्योंकि महत्वपूर्ण ये भी है कि उमेश पाल हत्याकांड मामले को लेकर असद की मां शाइस्ता परवीन जो अतीक अहमद की पत्नी है वो लगातार फरार चल रही हैं।
हम्म हम्म
उनके ऊपर पचास हजार रुपए का इनाम घोषित है। असद के दो जो छोटे बेटे हैं वो बाल सुधार गृह में है। असद का जो दूसरा बेटा है वो अभी तक फरार है। अतीक अहमद पुलिस कस्टडी में है, अतीक का भाई अशरफ पुलिस कस्टडी में है और अतीक के तमाम जो करीबी थे वो भी पुलिस के हिरासत में है, चाहे वो अतीक का बहनोई हो। अतीक की बहन की बात भी इसमें जरूरी है क्योंकि अतीक की बहन कई बार मीडिया के सामने आई है, उनको भी पुलिस द्वारा जो है गिरफ्तार करने की कोशिश की जा रही है।
जी
तो ऐसे में सबसे बड़ा महत्वपूर्ण यह है कि आखिर असद के शव का अंतिम संस्कार करेगा कौन और असद के शव को किस तरीके से सुपुर्द खाक किया जाएगा। ये जब असद का शव प्रयागराज आएगा।
बिल्कुल पवन, अभी आपने एक बात का जिक्र किया कि मुस्लिम समुदाय के लोगों का ये मानना है कि अगर जनाजे में वो जो युवक मरा है या युवती मरी है, अगर उसकी मां शामिल नहीं होती है तो माना जाता है कि आत्मा को शांति नहीं मिलती है और सुपुर्द खाक फिर वो पूरी तरीके से संपूर्ण नहीं माना जाता है।
जी
तो ऐसे में तो शाइस्ता परवीन तो अभी फरार बताई जा रही है, तो हो सकता है कि शाइस्ता परवीन इस जनाजे में आए।
जी बिल्कुल, देखिए अगर सुबह जब इस घटना को लेकर तमाम तरह की बातें लोगों के सामने आई तो ये कि ये भी बातें सोशल मीडिया पर तमाम तरह के शब्दों के साथ आई कि हो सकता है देर शाम तक अतीक अहमद की पत्नी शाइस्ता परिवार शाइस्ता परवीन सरेंडर कर दें क्योंकि उनको अपने बेटे के जनाजे में शामिल होना है। लेकिन एक और महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको बताता चलूं कि आज कोर्ट बंद है और ऐसे में अतीक अहमद के जो वकील हैं उन्होंने ये बात जरूर यहाँ पर जिक्र किया था कि हमने कोशिश, हम कोशिश करेंगे कि हम सरेंडर की अर्जी पेश करें, लेकिन जब कोर्ट बंद है तो ऐसे में इस पे भी विराम लग गया है। लेकिन जो सबसे बड़ा महत्वपूर्ण है कि आखिर किस तरीके से असद के शव को सुपुर्द खाक किया जाएगा, क्योंकि जैसा अभी आपने जिक्र किया और मैंने भी बताया कि यहाँ पर जब हमने महिलाओं से बातचीत करने की कोशिश की तो महिलाओं ने महिलाओं ने ये शब्द बताए हैं।
जी।
हालांकि इसके बारे में मुझे पौराणिक तमाम वो बातें नहीं पता है, लेकिन महिलाओं के अगर माने तो इस जब किसी बेटे की मौत होती है तो उसकी माँ उसके जनाजे को एक बार छूती है, तब कहीं जाके उसके शव को सुपुर्द खाक किया जाता है, उसका अंतिम संस्कार किया जाता है। हालांकि रिवाज के मुताबिक अगर लोगों की माने और यहाँ पे मौजूद महिलाओं की माने तो इस जनाजे को कहीं न कहीं शाइस्ता परवीन किसी न किसी तरीके से इसमें शामिल हो सकती हैं, लेकिन जिस तरीके से वो घटना के बाद से फरार हैं, उनके ऊपर पचास हजार रुपए का इनाम घोषित है। ऐसे में आज असद का शव अगर आता है या देर रात को आता है या कल अगर उसको सुपुर्द खाक किया जाता है, तो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है कि आखिर असद के शव को अंतिम विदाई कौन देगा, ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है।
जी।
जी मुस्कान।
मतलब यानी कि पवन, जब जनाजे की जो तस्वीरें होंगी उसमें ये देखना बेहद दिलचस्प होगा कि शाइस्ता परवीन रहती है या नहीं। लेकिन पवन, अगर एक बार हम अतीक की रिमांड पर का जिक्र करें तो अतीक की जो रिमांड मंजूर की गई है उसकी रिमांड 9 बजे से शुरू हो चुकी है। ऐसे में पूछताछ पूछताछ का जो दौर है वो भी जारी है और रिमांड के दौरान ये कहा गया था कि अतीक का आईएसआई कनेक्शन है, तो उस पर क्या कुछ खुल के सामने आ रहा है, क्या कुछ अपडेट मिल पा रही है?
देखिए मुस्कान, आपके सवाल का जवाब मैंने अभी थोड़ी देर पहले इसलिए भी दिया था कि मैंने पहले बताया कि इस पूरे घटना को लेकर जो जिले के आला अधिकारी हैं वो कुछ भी बोलने और बताने से कतराते हैं। अब हालांकि ये जरूर है कि पुलिस की कस्टडी में अतीक और अशरफ को रखा गया है, उनसे पूछताछ की जा रही है। हालांकि कई तरीके की बातें सामने आई हैं जिसमें पाकिस्तान के साथ इनका कनेक्शन सामने आया है, आईएसआई के साथ इनके कनेक्शन की बातें सामने आई हैं, विदेशों से इनके हथियार को सप्लाई करने की बातें सामने आई हैं और तमाम ऐसे नाम सामने आए हैं, करीब दर्जनों नाम जो प्रयागराज के बड़े चेहरे हैं, उसमें कुछ सफेद पोस्ट भी शामिल बताए जा रहे हैं।
जी।
लेकिन जब तक इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हो जाए इस पर कुछ भी कहना जल्दबाजी होगा, क्योंकि इतने बड़े हाई प्रोफाइल मामले को लेकर आ, किस तरीके से पुलिस और उत्तर प्रदेश एसटीएफ जांच पड़ताल कर रही है, ये आने वाले दिनों में निश्चित रूप से उमेश पाल हत्याकांड में बड़ा खुलासा करेगी। और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण इसलिए भी है कि इस पूरे घटना को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लगातार नजरें बनाए हैं और प्रदेश सरकार लगातार इन आरोपियों की तलाश करवा रही है।
बिल्कुल।
और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के वो शब्द लगातार अपराधियों के कानों में बार बार गूंज रहे होंगे, जब उन्होंने सदन में जोर देकर कहा था कि किसी भी अपराधी को या उमेश पाल हत्याकांड में शामिल किसी भी आरोपियों को बख्शा नहीं जाएगा, उनको मिट्टी में मिला दिया जाएगा।
हाँ।
तो बीते कल की जो तस्वीर है वो साफ तौर पर दिखाती है कि उत्तर प्रदेश सरकार अपराधियों के साथ किस तरीके से सलूक करेगी, किस तरीके से उनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। अब बीते कल या आज देर रात को जब असद का शव यहाँ आएगा, किस तरीके से सुपुर्द खाक होगा और किस तरीके से यहाँ पर जो पुलिस की तैयारी है, यहाँ पर ये जो लोग हैं या जो अतीक के करीबी हैं या जो अतीक के अन्य रिश्तेदार हैं, या किस तरीके से लोग इसमें शामिल होंगे, शाइस्ता परवीन किस तरीके से शामिल होंगी, तमाम ऐसी बातें हैं वो निश्चित रूप से एक बड़ा सवाल भी लेकर खड़ी हुई है।
ठीक है।
और ये दिलचस्प भी होगा कि आखिर मुस्लिम समुदाय में बिना परिवार के लोगों के साथ किसी को सुपुर्दे खाक कैसे किया जाएगा।
ठीक है।
जी मुस्कान।
ठीक है पवन, अब अब हम एक बार एनकाउंटर को लेकर के जो एफआईआर की गई है उसके बारे में हमें डिटेल में बताइए कि जो बड़ा गांव में ये जो एफआईआर दर्ज कराई गई है, क्योंकि ये माना जाता है कि जब भी एनकाउंटर होता है तो उसकी मजिस्ट्रियल जांच जरूर होती है, तो उस जांच के लिए बड़ा गांव में एफआईआर दर्ज हुई है, तो उस एफआईआर के दौरान क्या कुछ जो मुख्य पॉइंट है वो निकल के सामने आए हैं?
देखिए मुस्कान, बार बार एक ही सवाल पे, बार बार एक ही सवाल पे एक ही जवाब है। मैंने क्या कहा कि इतने बड़े घटनाक्रम को लेकर जब कोई जिले का कोई आला अधिकारी अगर उस पर कुछ बोले, उसको ब्रीफ करे, उसकी जानकारियां साझा करे, तमाम ऐसे पुलिस के, पुलिस विभाग के पास भी ऐसी चीजें हैं, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे उनका वो ग्रुप हो, चाहे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं।
जी।
सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पर यह भी है कि जब प्रयागराज में इनकाउंटर होता है, अभी बीते दिनों पहले की चर्चा इसलिए भी जरूरी है कि उमेश पाल हत्याकांड के कुछ दिनों बाद प्रयागराज पुलिस द्वारा जिला मुख्यालय से करीब 40 किलोमीटर दूर एक अपराधी को इनकाउंटर में मार दिया जाता है और इस पूरे घटनाक्रम की तस्वीरें सामने आती हैं। और जिले में पुलिस कमिश्नर हैं, जिला अधिकारी हैं, तमाम जिले में और भी आला अधिकारी हैं, लेकिन इस घटना को लेकर एडीजी एलओ प्रशांत कुमार का लखनऊ से बयान सामने आता है। तो कहीं ना कहीं यह भी देखा जाता है कि जिले का आला अधिकारी इस मामले पर कुछ भी बोलना या कुछ भी बताना, उनको लगता है कि कहीं ना कहीं इनका ये ये ऑपरेशन प्रभावित हो रहा है। हालांकि पुलिस की कार्रवाई निश्चित रूप से सवालों के घेरे में थी, लेकिन अब जिस तरीके से बीते कल से ही पुलिस की जो कार्रवाई है वो जमीनी स्तर पर दिख रही है, तो कहीं ना कहीं ये भी कहा जा रहा है कि उमेश पाल हत्याकांड को लेकर पुलिस जो है वो लगातार आरोपियों की तलाश कर रही है और जल्द इस पूरे घटना का खुलासा हो जाएगा।
ठीक है,
इसमें एक चीज और भी जोड़ना सबसे महत्वपूर्ण है मुस्कान, बीते कल जब असद और गुलाम शूटर के इनकाउंटर की खबर सामने आई थी, उसके ठीक बाद हम लोगों ने मृतक उमेश पाल के घर पर उनके परिजनों से बातचीत करने की कोशिश की थी। और इसमें जो सबसे बड़ी बात है कि मृतक उमेश पाल की पत्नी जो है जया पाल, उन्होंने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का आभार जताया। उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक पिता होने का फर्ज निभाया है। उन्होंने कहा कि एक बेटी की मांग उजाड़ने वाले के साथ पुलिस ने इस तरीके से कार्रवाई की है, उसको मौत के घाट उतारा है। तो निश्चित रूप से उमेश पाल का जो परिवार है, बीते कल जब असद और गुलाम शूटर को मुठभेड़ में मार दिया गया है, तो कहीं ना कहीं वो भी संतुष्ट हैं। हालांकि अभी उनकी जो और भी मांगे थी, उनको ये लग रहा था कि इस पूरे घटना को लेकर पुलिस के हाथ खाली हैं, लेकिन अब जिस तरीके से पुलिस की कार्रवाई है, कयास लगाए जा रहे हैं कि जल्द ही बड़े दिनों में बड़े खुलासे होंगे।
ठीक है,
और आज जिस तरीके से अतीक और अशरफ से पूछताछ की जा रही है, कहा तो यह भी जा रहा है कि आने वाले दिनों में तमाम वो बड़े चेहरे, तमाम वो बड़े नक, जो है सफेद पोश चेहरे वो भी सामने आएंगे, तमाम वो बिल्डर होंगे।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। पवन, आपने इन सफेद पोश शहरों की बात की, लेकिन मेरा सवाल कुछ ये था कि जो एनकाउंटर को लेकर जो एफआईआर दर्ज की गई है और एफआईआर की कॉपी जाहिर सी बात है आपके पास होगी, तो उस एफआईआर की कॉपी की बड़ी बातें हमारे दर्शकों तक पहुंचाइए, क्योंकि एफआईआर की कॉपी की कुछ जो बातें जो मेरे ध्यान में है, जो मेरे जहन में है, वो ये है कि दोनों ही ने हेलमेट नहीं लगाया था। तो ये एक जो एफआईआर को लेकर एक बड़ा सवाल ये है कि दोनों आरोपी अगर हाईवे पर टहल रहे थे तो हाईवे पर तो अगर हेलमेट नहीं होता है तो चालान लगाया जाता है, और उन दोनों को ही पता था कि वो दोनों पर इनाम घोषित है, वो दोनों भगौड़े घोषित है और इनाम वाले जो बदमाश है, तो ऐसे में उन्होंने हेलमेट नहीं लगाया था। ये बात एफआईआर में जरा अटपटी अटपटी सी लग रही है लोगों को।
जी बिल्कुल, मैंने पहले भी बताया कि देखिए घटना को लेकर तमाम ऐसी बातें हैं जो आला अधिकारी साझा नहीं कर रहे हैं और ये बिल्कुल ये बड़ा सवाल है कि जब जिस तरीके से असद और गुलाम शूटर को झांसी में हाईवे पर उनसे मुठभेड़ हुई है तो निश्चित रूप से अगर वो बाइक से चल रहे हैं तो उनके पास हेलमेट होने चाहिए। सबसे बड़ा महत्वपूर्ण जो आपने प्रश्न रखा है वो इसलिए भी जरूरी है कि एक तरफ जब इतने बड़े हत्याकांड में वो आरोपी हैं, उनके ऊपर पांच लाख रुपए का इनाम घोषित है और वो बिना हेलमेट के चल रहे, तमाम ऐसी जो जिक्र है एफआईआर में वो महत्वपूर्ण है। हालांकि पुलिस का आला अधिकारी इस पर जांच पड़ताल कर रहे हैं। अब जल्द ही ये भी बातें सामने आएंगी कि आखिर ये किस तरीके की घटना थी, किस तरीके वहां पर जो है इनका इनकाउंटर हुआ और किस तरीके उनसे मुठभेड़ हुई है। हालांकि पुलिस का आला अधिकारी जब इसको सार्वजनिक करेंगे और इसको साझा करेंगे तो उस पर कुछ भी कहना जो है वो सही साबित होगा, क्योंकि अगर झांसी और प्रयागराज की दूरी की बात की जाए तो करीब 400 से ज्यादा किलोमीटर की दूरी है और जब जब वहां पर इनकाउंटर होता है तो यहाँ पर सिर्फ खबरें आती हैं।
बिल्कुल
हालांकि किसी आला अधिकारी ने इसकी पुष्टि नहीं की, तमाम तस्वीरें तमाम तरह की बातें थी उससे पुष्टि हो पाई है। तो ऐसे में सोचिए कि जब इतने बड़े इनकाउंटर की खबरें सामने आती हैं तो आला अधिकारियों को इस पे मीडिया के सामने इसको प्रूफ करना चाहिए या इसको ब्रीफ करना चाहिए या इसको साझा करनी चाहिए, ताकि किसी तरह की भ्रामक खबरें कोई अन्य मीडिया संस्थान, कोई अन्य पेपर करने हुए न्यूज़पेपर, तमाम चैनल जो चलाते हैं वो लोगों को भ्रमित ना करें।
बिल्कुल।
एक ये सुझाव भी कहा जा सकता है।
बिल्कुल पवन, चैनलों की बात क्या करें, जो जो विपक्षी पार्टियां हैं वो लगातार अब इस एनकाउंटर पर सवाल उठा रही है।
जी बिल्कुल।
तो पवन लगातार आप इस खबर पर नजर बनाए रखिएगा, हम पल पल के अपडेट लेने लगातार आप तक पहुंचेंगे। फिलहाल धन्यवाद इस खबर पर हमारे साथ जुड़ने के लिए। चार लोगों को ढेर किया जा चुका है। वहीं बीते दिनों की अगर बात करें तो बीते दिनों बड़ा गांव के पास एक एनकाउंटर हुआ, जहां पर पुलिस ने यानी कि यूपी एसटीएफ को एक बेहद ही बड़ी सफलता हाथ लगी। इस दौरान यूपी एसटीएफ ने अतीक के शेर बेटे असद और शूटर गुलाम को एनकाउंटर में ढेर किया है, जिसकी मजिस्ट्रेरियल जांच हो रही है, जिसको लेकर बड़ा गांव में ही एक एफआईआर भी दर्ज कराई गई है। लेकिन अगर सूत्रों की माने तो अतीक का शव आज प्रयागराज पहुंच जाएगा, लेकिन हो सकता है कि सुरक्षा व्यवस्था के मद्देनजर सुपुर्द खाक की जो भी रस्में है वो कल की जाए, यानी कि कल हो सकता है कि शाइस्ता परवीन भी अपने बेटे के जनाजे में शामिल होने पहुंचे। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, आप देखते रहिए प्राइम टीवी।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।